जाप और बाप आते रहेगा। जिसने कोई काम नहीं किया हो, वाल्मीकि कोई वाल्मीकि बन के घूम रहा है।
घट रहा है लगातार।
नहीं, जीडीपी रेट देश का घटा है क्योंकि कोरोना है। बिहार का जीडीपी रेट पिछले पंद्रह वर्षों में कभी भी आठ परसेंट से नीचे नहीं रहा है और अभी पिछले वित्तीय वर्ष में हम चौदह परसेंट पे थे। इस राज्य में छोटा से छोटा आदमी यदि हत्या करेगा, बलात्कार करेगा, लूट करेगा, बड़ा से बड़ा आदमी हो, उसको जेल जाना होगा। हुआ था। और तो कहाँ गए चूड़ी पहन के बैठे हुए जो कांग्रेसी नेता है, राजद के नेता हैं, उनसे पूछिए कि सेकुलरिज्म का प्रतीक यदि कश्मीर है तो पहले तो संविधान में वहाँ सेकुलरिज्म जुड़वाना था इन लोगों को। तो इसलिए आप जाप बाप सब आते रहेंगे। यहाँ एनडीए है, पूरी तरह एनडीए और कमल यहाँ खिल के रहेगा।
नमस्कार, BT News Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं गुलशन कुमार। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर बिहार में राजनीतिक घमासान लगातार चालू है। आरोप प्रत्यारोप का खेल खेला जा रहा है, दल बदल की राजनीति हो रही है। इन्हीं तमाम मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए सम्राट चौधरी हैं। सम्राट चौधरी बिहार सरकार के पूर्व मंत्री हैं और वर्तमान में विधान परिषद सदस्य हैं। सर, BT News Bihar में स्वागत है आपका।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
एनडीए की बात करते हैं, अभी जो दरार चल रहे हैं, चिराग पासवान जेडीयू पर लगातार हमला बोल रहे हैं, कहीं ना कहीं मतभेद है एनडीए में।
नहीं नहीं, मतभेद तो रहता ही स्वाभाविक है। जहाँ पे पांच पार्टी चार पार्टी हम लोग रहेंगे इस बार एनडीए में, तो स्वाभाविक है अपनी अपनी बात रख रहे हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, सब लोग हम लोग ठीक से गठबंधन करेंगे।
पंद्रह साल एनडीए की सरकार बिहार में बनी, तेजस्वी यादव हमला बोल रहे हैं, आज भी वो लालटेन जलाने की बात कर रहे हैं।
देखिए, तेजस्वी यादव जी या उनके परिवार के लोग वो लालटेन ही जला सकते हैं, वो बल्ब जलाने की बात नहीं करेंगे, क्योंकि पूरी तरह अत्याचार कर कर ही उन लोगों ने पंद्रह साल शासन किया। मैं तो स्वयं वैसा व्यक्ति हूँ जो प्रतीक है, जिसके शरीर पर हजारों लाठियां लालू प्रसाद जी ने चलवाया, मेरे को जेल में रखा, अत्याचार करके ही हम लोग के खिलाफ कार्रवाई करने का काम किया। इसलिए तेजस्वी यादव जी और उनके पिताजी, आप देख लीजिए कि 20 महीने तक तेजस्वी यादव जी बिहार के उप मुख्यमंत्री रहे, एक डेवलपमेंट के इशू पर कोई बात किया हो? लालू जी 15 साल अपने और मैडम श्रीमती राबड़ी देवी रहीं, उस 15 साल में कोई विकास के कार्य हुए? हाँ, वो ढिंडोरा जरूर पीटते रहे, ढिंडोरा पीटते थे कि भगवतिया देवी जी को हमने सांसद पहुंचाया, लेकिन उनको ये पता नहीं था कि भगवतिया देवी जी जो पत्तल तोड़ती थी वो सड़सठ में एमएलए हो गई थी, जब स्वयं लालू जी हाफ पैंट पहनते थे।
तो इसलिए वो सिर्फ प्रोपगंडा बनाते थे, सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय के विकास को हम आगे ले जा रहे हैं, जातीय लोगों को आगे बढ़ाने का कुछ नहीं, एक कार्य नहीं किया, सबका दोहन करने का काम किया।
लेकिन वो बेरोजगारी के विरुद्ध में लालटेन जलाने की बात कर रहे हैं और कहीं ना कहीं बिहार में देखने को मिलता है पलायन कर रहे हैं लोग, रोजगार नहीं है, तो ये सही है ना?
देखिए, दो चीज़ बड़ा क्लियर है। बिहार एक तरह से लैंड लॉक स्टेट है। यहाँ ज़मीन पूरी तरह घनत्व तो हमारा दुनिया में से एक है। हमसे इंडोनेशिया अधिक होगा, बांग्लादेश होगा, और घनत्व तो इतना छोटा प्रदेश होकर लगभग साढ़े बड़ो बारह करोड़ आबादी हमारे बिहार में है। और जानकर बड़ा आश्चर्य होगा आपको कि पूरे लालू जी के शासनकाल में मात्र लगभग पचास से साठ हजार लोगों की बहाली हुई और इस पंद्रह साल के पूरे शासनकाल में लगभग सात लाख लोगों की बहाली हुई। तो बेरोजगारी किसने भगाया? बेरोजगारी भगाने का काम दिल्ली की सरकार कर रही है, जो लगातार इस देश के 24 करोड़ लोगों को मुद्रा लोन के माध्यम से बिजनेस स्थापित करने की कल्पना दे रही है। उसमें से यदि 80 परसेंट, पचास परसेंट लोगों को भी यदि हम रोजगार समझते हैं तो रोजगार हमने 12 करोड़ लोगों को पूरे देश में दिया, उसमें बिहार भी है।
तो बिहार सरकार फिर क्या कर रही है?
ये बिहार सरकार तो कही रहे सरकारी नौकरियां लगातार, आप देखिए टीचर की बहाली, टीचर की बहाली 2001 से 2003 से शुरू हुई। पहले शिक्षा मित्र को 15,000 मिलता था। आप किसी शिक्षक से ये पूछिए कि जो 1500 में उनकी बहाली हुई थी, आज उसको कितना तनख्वाह मिल रहा है? किसी को 30,000, किसी को 40,000 मिल रहा है। इसलिए सरकार व्यवस्था देती है। और पहले दिन से कॉन्ट्रैक्ट था, कॉन्ट्रैक्ट शब्द को ख़त्म किया गया, अब उसको हम परमानेंट किए, अब उसको पेंशन देने की बात हुई, अब ईपीएफ देने की बात हुई। हम धीरे धीरे स्थापित कर रहे हैं और आगे जो उनका डिमांड है, समान काम समान वेतन मान, तो आगे भी उसको भी करेंगे। आर्थिक स्थिति हमारी वो नहीं है, इससे मैं कभी डिफर नहीं करता। ये तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और नरेंद्र मोदी की सरकार ने जीएसटी लाया, जिससे बिहार का कुछ कल्याण हो पा रहा है, नहीं तो हम तो तनख्वाह देने की स्थिति में नहीं रहते।
जीडीपी रेट घट रहा है लगातार,
नहीं, नहीं, जीडीपी रेट देश का घटा है क्योंकि कोरोना है। बिहार का जीडीपी रेट पिछले पंद्रह वर्षों में कभी भी आठ परसेंट से नीचे नहीं रहा है और अभी पिछले वित्तीय वर्ष में हम चौदह परसेंट पे थे।
लगातार हत्याएं हो रही है, लगातार बलात्कार हो रहे हैं, गैंग रेप हो रहे हैं।
जिस जंगल राज की संज्ञा देकर आप लोग आए सत्ता में और वो फिर से स्टार्ट हो रहा है कहीं ना कहीं,
नहीं नहीं, देखिए फर्क समझिए। जंगल राज उसको कहते हैं कि जब कोई बड़ा आदमी अपराध करके भाग जाए और उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो। इस राज्य में छोटा से छोटा आदमी यदि हत्या करेगा, बलात्कार करेगा, लूट करेगा, बड़ा से बड़ा आदमी हो, उसको जेल जाना होगा। और इसका उदाहरण है, आप देख लीजिए, ललित यादव ने इतनी बड़ी गगन सघन अपराध किया था, उनको सजा नहीं हुई क्योंकि वो लालू जी का राज था। आज देखिए, सूरजभान जी सदा सजा याफ्ता है, राजेंद्र तिवारी जी सजा याफ्ता है, मुन्ना शुक्ला जी सजा याफ्ता है, ये राजबल्लभ यादव सजा याफ्ता है, शहाबुद्दीन पिछले पंद्रह सालों से जेल में है। गुंडा इस प्रदेश में दिख नहीं सकता है। चोरी छुपे कोई हत्या करता है, लूट करता है, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
लेकिन क्राइम होते रहेंगे।
क्राइम का शब्द को ठीक कर लीजिए। क्राइम यदि कोई कर रहा है और यदि कोई सूचना मिल रही है तो उसको जेल जाना होगा। क्राइम क्योंकि हमारे बीच का अपराध है, हम अपराध कर रहे हैं, हमारे लोग अपराध कर रहे हैं, तो जो हमारे लोग हैं, जो समाज में बैठे लोग अपराधी हैं, उनको तो जेल जाना होगा, आज या कल जाना होगा। लेकिन जिसका केस प्रूव होगा, पुलिस जिस पर चार्जशीट करेगी, उसको जेल जाना होगा।
तो भाजपा की क्या रणनीति रहेगी विधानसभा चुनाव में?
भाजपा पूरी तरह नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भरोसा करती है, अमित शाह जी का भरोसा करती है। उन्नीस सौ बावन में जिस बात को हमारे लीडर, हमारे जनसंघ के संस्थापक सदस्य डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी ने कहा था कि हम 370 समाप्त करेंगे, इस देश में एक झंडा, एक निशान होगा, एक संविधान होगा, हम सारी चीज़ों को व्यवस्थित करने का काम किए। आज कश्मीर में एक झंडा है, एक निशान है और एक संविधान है। और जिस सेकुलरिज्म की बात हमारे विरोधी करते हैं, उनसे मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जब श्रीमती गांधी ने इस देश में संविधान में सेकुलर शब्द जोड़ा, तो आज तक कश्मीर में सेकुलर क्यों नहीं लागू हुआ था, सेकुलरिज्म क्यों नहीं लागू हुआ था? तो कहाँ गए चूड़ी पहन के बैठे हुए जो कांग्रेसी नेता हैं, राजद के नेता हैं, उनसे पूछिए कि सेकुलरिज्म का प्रतीक यदि कश्मीर है तो पहले तो संविधान में वहाँ सेकुलरिज्म जुड़वाना था इन लोगों को। और ये लोग किसी भी चीज़ में, आप देखिए, बार बार लालू जी कहते थे कि आरक्षण आरक्षण, जिस लालू जी यादव ये कहते थे कि राजा कि हम आरक्षण देते हैं, पूरे पंद्रह साल में एक वर्ग को आरक्षण नहीं दिया। हमारी सरकार बनी, पंचायती राज में आरक्षण दिया। हमारी सरकार बनी तो आज बहाली में महिलाओं को 35 परसेंट का आरक्षण है। पूरे देश में आप घूम जाइए, कहीं भी जुडिशियल कमीशन में आपको आरक्षण नहीं मिलेगा, बिहार में आरक्षण है। और सभी वर्गों के लिए बड़ा स्पष्ट है। S C S T atrocity act का जब छेड़छाड़ का मामला आया, उसको भी <coughs> रिस्टोर करने का काम नरेंद्र मोदी ने किया। दस परसेंट स्वर्णों को भी, क्योंकि सत्तर वर्ष में ये लगा कि अब स्वर्ण भी गरीब हो रहे हैं, तो उनको भी दस परसेंट का आरक्षण दिया गया। इसलिए पूरी तरह इस देश में सब वर्गों को कैसे जोड़ के आगे बढ़ाना है, इसके लिए नरेंद्र मोदी काम कर रहा है।
कितने सीटों पर भाजपा चुनाव लड़ेगी?
ये तो केंद्रीय नेतृत्व को तय करना है। हम लोग को सिर्फ ये दायित्व है कि बिहार में फिर से कमल खिलाना है।
मेरा अंतिम सवाल है कि चुनाव आते ही अनेकों पार्टी स्थापित होती है बिहार में, और अभी के दौर में देखा जाए तो जाप आ गए हैं, आम आदमी पार्टी भी चुनाव लड़ेगी और बहुत क्षेत्रीय पार्टी है, इससे इफेक्ट पड़ेगा चुनाव पर, भाजपा पर, एनडीए पर?
देखिए, जाप और बाप आते रहेगा। जिसने कोई काम नहीं किया हो, वाल्मीकि कोई वाल्मीकि बन के घूम रहा है, तो वाल्मीकि बनना पड़ेगा। सिर्फ क्षणिक लाभ के लिए आप अपनी बात को रख रहे हैं। पूरा कोसी के इलाके में क्रिमिनल राज किसने स्थापित कराया? वो व्यक्ति आज कहता है कि हम अराजकता फैलाएंगे पूरे देश में। आप देखिए, कहता है कभी क्रिमिनल को गोली मार देंगे, कभी कहता है अफसर को गोली मार देंगे। क्या पता नहीं कौन अराजकता, जनता ने एक लाख वोट भी नहीं दिया। तो इसलिए आप जाप बाप सब आते रहेंगे। यहाँ एनडीए है, पूरी तरह एनडीए और कमल यहाँ खिल के रहेगा।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।